हमारे पास डिफरेंस आ जाता है एक है Peroxisome, एक Glyoxysome का, जो कि बहुत आसान और सिंपल है। दोनों को इकट्ठा कलेक्टिवली नाम देते हैं, माइक्रो बॉडीज़ का नाम देते हैं, और दोनों के दोनों सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनली है, भला वो Peroxisome है भला वो Glyoxysome है। दोनों में डिफरेंस ये है कि दोनों के पास जो एंजाइम्स हैं वो डिफरेंट हैं, जो कि आपस में एक दूसरे से मिलते जुलते नहीं हैं। हाँ, एक आधा मिलता जुलता होगा, मगर इनके पास डिफरेंट एंजाइम्स होते हैं और ये दोनों के दोनों छोटे होते हैं, स्मॉलर होते हैं किससे, लाइसोसोम से। चलिए डिटेल में देखते हैं। Peroxisome लीवर सेल के पास काफ़ी ज़्यादा होता है, अबंडेंट होता है, जबकि Glyoxysome प्लांट के अंदर जो लिपिड कंटेनिंग सीड्स हैं इनके पास काफ़ी ज़्यादा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Peroxisome के पास जो एंजाइम्स हैं वो ऑक्सीडेटिव एंजाइम्स हैं, जैसे peroxidase, catalase, glycolic acid oxidase है। ग्लाइऑक्सी, Glyoxysome के पास ग्लाइकोलिक एसिड ऑक्सीडेज है और कैटालेसिस, ये एंजाइम्स मौजूद होते हैं। Peroxisome का काम क्या है? हमारी बॉडी के अंदर, एनिमल्स के अंदर ये डीकम्पोजिशन कर रहा है और बना रहा है। किसको बनाना, किसको तोड़ना, उसका नाम है हाइड्रोजन परऑक्साइड। मतलब हाइड्रोजन परऑक्साइड को बनाना, डीकम्पोजिशन करना और फॉर्मेशन करना जिसकी जिम्मेदारी है उसका नाम क्या है, Peroxisome कहलाता है। जबकि Glyoxysome की जिम्मेदारी है प्लांट सेल के अंदर, जिसका नाम लिपिड कंटेनिंग सीड है, इनके अंदर ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल को चलाना। ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल में क्या होता है कि कन्वर्ट करना स्टोर फैटी, ये लिपिड है ना लिपिड, तो फैटी एसिड को कन्वर्ट करना कार्बोहाइड्रेट के अंदर, ये Glyoxysome की जिम्मेदारी है, ताकि वो जो सीड है वो जर्मिनेशन कर सके, अपने आप को ग्रो या अपने प्लांट को डेवलप कर सके। इसकी जर्मिनेशन के लिए कार्बोहाइड्रेट को चाहिए, और कार्बोहाइड्रेट कहाँ से आती है, स्टोर फैटी एसिड से बनती है। अब ये कौन कन्वर्ट कर रहा है इसको, ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल कर रहा है, और इस साइकिल को चलाने वाला कौन है, Glyoxysome है। चलिए ये कुछ एंजाइम थे Peroxisome के, इसको वन बाय वन करके देखते हैं। परऑक्सीडेज का काम क्या है, बाकियों का काम क्या होता है। परऑक्सीडेज एक मेरे बच्चे याद रखना, डीकम्पोजिशन, डिटॉक्सिफिकेशन करता है अल्कोहल की by oxidation of H two O two, इसकी ऑक्सीडेशन करके डिटॉक्सिफिकेशन करता है किसकी, अल्कोहल की। हाइड्रोजन परऑक्साइड जो एच टू ओ टू है ये काफ़ी टॉक्सिक होता है, इसको तोड़ा जाता है इंटू एच टू ओ और ओ टू, इसको तोड़ के ये बनाया जाता है पानी और ऑक्सीजन को। ये बनाने वाला कौन है, कैटालेस है। Even formation of glycine from glycolate, ये ग्लाइकोलेट से ग्लाइसिन को बनाना, ये अमाइनो एसिड को इस अमाइनो एसिड के फॉर्म में लेके जाना, ये कहाँ पे होता है, Peroxisome के अंदर होता है, और चलाने वाला कौन है, ग्लाइकोलिक एसिड ऑक्सीडेज है, और ये जिस प्रोसेस में चल रहा है उसका नाम है फोटो रेस्पिरेशन है। ये तीन एंजाइम का मैंने रोल बताया, परऑक्सीडेज का मैंने पहले बता दिया, कैटालेज का उसके बाद आ गया, और लास्ट में ग्लाइकोलिक एसिड ऑक्सीडेज का बाद में आ गया कि इसकी जिम्मेदारी है ग्लाइ ग्लाइकोलेट से ग्लाइसिन को बनाना फोटो रेस्पिरेशन के अंदर।